हाय गाइज, आप सभी का स्वागत है SANJEEV SIR के यूट्यूब चैनल में। जैसा कि क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं, ellipse, ellipse चैप्टर का ये क्वेश्चन है। ellipse बनाने का बहुत से तरीके होते हैं, मेथड होते हैं, लेकिन उनमें से एक मेथड है हमारा arc of, arc of circle method. Arc of circle method के थ्रू भी इस ellipse को हम बनाएंगे। यहाँ पे, यहाँ पे आपको मेजर एक्सिस दे चुका है 150 एम एम एंड माइनर एक्सिस भी हमारा 100 एम एम दिया गया है। अब देखिए इसके थ्रू अब ये arc of circle method के थ्रू हम ellipse बनाना शुरू करेंगे। जो भी स्टूडेंट अभी और ellipse बनाने का तरीका नहीं देखे वो जाके मेरे चैनल पे प्ले स्टोर से जाके प्ले लिस्ट से अपना जाके देख ले, उसमें टोटल ellipse का सभी पॉइंट कवर किया गया है। क्वेश्चन देखेंगे, ध्यान दीजिएगा। ये हमारा मेजर एक्सिस है, हमारा 150 एम एम है, तो हम मेजर एक्सिस का एक रेखा लेंगे 150 एम एम। यहाँ पे फर्स्ट स्टेप यानी माना एक मेरा ए बी रेखा हुआ, ये कितना है जी, मेजर एक्सिस जितना दिया है। आप देखिए अब 150 को दो भाग में डिवाइड कीजिएगा तो कितना होगा जी, सेवेंटी, सेवेंटी फाइव एम एम। तो यहाँ पे चांद की सहायता से यहाँ पे एक लंबवत रेखा डालेंगे, तो ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट को बीचों बीच में रखेंगे यहाँ पे। Then रखने के बाद आपको एक ऊपर एक ड्रॉ कर लीजिए एक, देखिए यहाँ पे मार्किंग कर चुके हैं, यहाँ पे इतना हुआ। अब इसको क्या कीजिए, एक दूसरे से यहाँ से मिलाते हुए यहाँ एक रेखा ऐसे ले लिए, इसका लंबवत रेखा इसको ए हो बी हो गया, इसको बीच में ओ दिखा दीजिए ए ओ। अब देखिए हमारा माइनर कितना है, हंड्रेड एम एम है, हंड्रेड एम एम है, तो हंड्रेड एम एम है। इसमें आप लोग 50 ऊपर लेंगे, 50 एम एम ऊपर लिया जाता है, ये सेंटर पॉइंट से ऊपर 50 एम एम लेंगे, मेरा यहाँ तक आ रहा और 50 एम एम नीचे, मेरा क्लियर हुआ। तो ये जो लिए इसको सी मान लीजिए और ये वाला हमारा डी हो चुका है, ये वाला पॉइंट इतना क्लियर हुआ। एक बार फिर से देख लीजिए कि मेरा सही है लिए है कि नहीं। देखिए 150, उसके बाद आपका 100, इतना क्लियर हुआ। अब देखिए आगे इसमें कंपास की आवश्यकता होगी आप लोगों को। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले इसमें स्टेप वाइज स्टेप समझिएगा तब जाके क्लियर होगा। सबसे पहले ए और ओ, ए और ओ का दूरी लेंगे कंपास में, ए और ओ का दूरी देखेंगे, ए और ओ का दूरी ले लिए कंपास में, ए और ओ का दूरी कंपास में ले लिए। यहाँ पे देखिए हल्का यहाँ पे पूरा ए और ओ का दूरी भर लिए कंपास में। अब ये काम कहाँ रखेंगे, ये कंपास की नोक ए और ओ वन का दूरी, ए और ओ का दूरी, सॉरी ए और ओ का दूरी था, हम ए और वन बोल दिए, तो ए और ओ का दूरी कंपास में भर लिए। अब इस कंपास का नोक सी पर रखेंगे और यहाँ पे हम एक पॉइंट इधर ए ओ रेखा पे निकालेंगे, फिर सेम प्रोसेस ओ बी रेखा पे भी एक पॉइंट निकालें। देखिए दोनों जगह हम मार्किंग कर दिए, समझ में आया मार्किंग कहाँ से किए। देखिए अब इसको नाम दिया जाता है, ये वाला जो पॉइंट मिला ये वाला, तो इसको एफ वन फोकस, इसको एफ वन के नाम से हम जानेंगे और ये वाला पॉइंट हमारा एफ टू के नाम से जानते हैं। ध्यान दीजिएगा एफ फोर और एफ टू रे पॉइंट कैसे ज्ञात कीजिएगा, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है इस क्वेश्चन में। देन उसके बाद देखेंगे, उसके बाद देखिए अब एफ वन और ओ के बीच का जितना भी दूरी हो इसको आप अपने अंदाज से लगभग इक्वल पार्ट में इसका डिस्टेंस ले लीजिए। इसको इक्वल पार्ट में तीन भाग, चार भाग, पाँच भाग, छः भाग, यानी क्वेश्चन के हिसाब से जित आप जितना मेजरमेंट दे उसके हिसाब से कम या ज़्यादा माप दूरी ले सकते हैं। तो हम देखिए हम इसको चार भाग में बांट रहे हैं, चार भाग में नहीं पांच भाग में बांट के आपको लोग होता है एक, दो, तीन, चार और मेरा पाँच हुआ, पाँच पॉइंट ले लिए। अब यहाँ पे इसको वन दिखा दिए, टू, थ्री, फोर और मेरा फाइव।
ध्यान दीजिएगा, जो भी स्टूडेंट्स को अगर किसी भी स्टूडेंट को अगर दिक्कत हो रहा है तो वीडियो को फिर से दोबारा रिपीट करके देखेंगे, क्योंकि बहुत इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे हर एक पॉइंट ये आप लोगों को क्लियर हुआ। एफ और ओ के बीच का दूरी जो भी हो आपको, जैसे यहाँ पे मेरे हिसाब से यहाँ पे था कितना है, पचपन है मेरा एफ वन और ओ के बीच का दूरी पचपन, लेकिन हम इसमें कोई भी तीन से चार पॉइंट ले लेंगे, जो भी ये जो पॉइंट लेंगे ये इसके बीच में एफ वन से लेके वन के बीच में दूरी, वन से टू के, दो से तीन, जो ये नामांकित करेंगे इसके बीच का दूरी सेम होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। ऐसे बहुत ही ये ध्यान रखता है इस, इस ग्राफ को, ये इस, इस ellipse को, इस डायग्राम को बनाने में इसका अहम भूमिका होता है इस पॉइंट का। तो आप ये नहीं कि हम पाँच भागे तो आप पाँच ही बांट सकते हैं, आप पाँच से कम भी कर सकते हैं, हो सके चार ही पॉइंट लीजिए, हो सके तीन ही पॉइंट लीजिए, जितना ही ज़्यादा लीजिए उतना ही आपको फ़ायदा रहता है। तो फिगर के हिसाब से कहीं छोटा फिगर है, कहीं छोटा मेजरमेंट है तो हम लोग कमे में बांट देते हैं, तीने पर बांट देते हैं। कोई बड़ा इससे बड़ा रहता तो हम और जैसे ले लेते हैं पाँच छः सात आठ दस, जो भी आता मेरा उतना ले सकते हैं। इसमें कोई पाबंदी नहीं है कि हाँ इतना ले लीजिएगा इतना लीजिए। इतना क्लियर हुआ। अब नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे अब, अब देखिए इतना क्लियर सब किसी को हो गया, इसको हटा दीजिए साइड में। अब देखेंगे अब ए को सेंटर लेंगे, ए को कंपास में दूरी ए और वन का दूरी लेंगे, ए और वन का दूरी समझिएगा ठीक से, ध्यान से समझिए कहाँ से दूरी कौन सा ले रहे हैं। ए और वन का दूरी लिए कंपास में, ए और ए और वन का दूरी ले लिए कंपास में। देखिए ए और वन का दूरी हमारा ले चुके हैं। अब नेक्स्ट देखिए आगे क्या करेंगे। अब एफ वन पे रखेंगे कंपास की नोक को एफ वन पे, आ एफ वन के जस्ट ऊपर एक मार्किंग करेंगे। कहाँ करेंगे, एफ वन के ऊपर इधर मार्किंग कर दीजिए, फिर उसका नीचे मार्किंग कर देंगे। क्लियर हुआ इतना? क्लियर हुआ ना? फिर देखेंगे अब इतना ही दूरी जितना यहाँ से लिए ए से वन के बीच का दूरी, तो, तो उधर ऊपर नीचे। फिर अब यही काम अब सेम प्रोसेस एफ टू पे रखेंगे, एफ टू पे और एफ टू के जस्ट ऊपर या नीचे मार्किंग करें। क्लियर हो रहा है ना सब किसी को जी? देखिए यदि यहाँ पे नहीं समझिएगा तो दिक्कत हो जाएगा आगे चल के। ये कैसे हुआ? फिर नेक्स्ट अगले स्टेप में अब ए से लेके वन का दूरी लिए, तो अब ए से लेके दो का दूरी लेंगे कंपास में। अब फिर एफ वन पे रखेंगे या फिर यहाँ से ऊपर काटेंगे, मार्किंग करेंगे, फिर इधर भी मार्किंग कर दिए। फिर वही काम अब एफ टू पे रख के फिर ये बार और इधर, ये वाला मेरा क्लियर हुआ। सेम काम सेम प्रोसेस, अब ये दो पे था, ये मेरा अब तीन पे हुआ। अब तीन से लेके एफ वन पे रखेंगे फिर दूरी, और सेम काम यहाँ पे देखिए स्टेप वाइज स्टेप बनाइएगा तब जाके क्लियर होगा। जो भी स्टूडेंट्स को दिक्कत हो रहा है होगा वो फिगर को ये, ये वीडियो है उसको रिपीट कर कर के देखिएगा। देखिए यहाँ से देखिए इधर क्लियर हुआ, फिर इधर से, फिर अब वही काम सेम। अब ए से लेके हम ये तीन का था, अब ए से लेके हम चार का दूरी भर रहे हैं। अब रखेंगे फोकस एफ वन पे और फिर इधर मिलाएंगे और हमारा इधर। अब वही सेम काम अब एफ टू पे रख के और फिर ऊपर और नीचे। क्लियर हुआ इतना सब किसी को क्लियर हो रहा है। और फिर यहाँ से हम एफ फोर का था, ये फोर पॉइंट पे था, अब फाइव का रखेंगे, फाइव का दूरी। अब एफ वन पे रखेंगे, अब ऊपर मार्किंग कर दीजिए, इधर मार्किंग कर देंगे, फिर एफ टू पे रखेंगे, अब हमारा ऊपर और नीचे। देखिए इस इतना क्लियर जिसको आ गया तो आगे कोई झंझट नहीं है। देखिए अब हम ए से लेके ए से लेके वन का दूरी लिए थे, अब सेम यही काम हम देखिए अब बी पे रखेंगे। अब बी का यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, अब बी से लेके बी से लेकर वन का दूरी कंपास में भरिए, बी से लेके वन का दूरी कंपास में भर लीजिए। देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बहुत लड़का यहाँ पे गलती करता है जी। बी, बी से लेके वन का दूरी कंपास में भरेंगे। अब इसको हम एफ टू पे रखेंगे, एफ टू पे रख कर एफ टू पे रख के अब ये इधर मार्किंग करेंगे, इधर और इधर मार्किंग किए। अब सेम काम देखिए ध्यान दीजिएगा, इधर मार्किंग करिए और इधर। अब यही एफ टू पे रखे, अब इसको कंपास का नोक अब सेम इतना ही दूरी का एफ वन पे रखेंगे। अब यहाँ पे मार्किंग कर देंगे और यहाँ पे मार्किंग कर, क्लियर हो रहा है, हो गया मेरा इसका काम। फिर अब बी पे रखेंगे और अब दो का दूरी भरेंगे। कितना का जी? दो का। दो का दूरी बी से लेके दो का दूरी। अब यहाँ से फिर एफ टू पे रखेंगे और दूसरा पॉइंट हमारा ये है। अब यहाँ पे मार्किंग कर देंगे। क्लियर हो रहा है सब किसी को? अब यही काम एफ वन पे रख के अब इधर भी मिलाइए और इधर भी मिलाइए। देखिए जिस भी स्टूडेंट्स को दिक्कत होगा वो वो बोलेगा जी हाँ हमको यहाँ पे, उसको फिर से हम बताएंगे अगर जिसको प्रॉब्लम होगा। ध्यान दीजिएगा। फिर अब कहाँ, अब बी से लेके थ्री का दूरी कंपास में भरें, थ्री का। अब एफ टू पे रखें। अब यहाँ पे लेफ्ट में लीजिए राइट, फिर अब सेम डिस्टेंस एफ वन पे और यहाँ हमारा ऊपर और नीचे लेफ्ट राइट में हो गया, इतना क्लियर। फिर अब हमारा बी पे रखेंगे और बी से लेके फोर का दूरी भरेंगे कंपास में। हो गया मेरा दूरी आ रहा है ना जी। देखिए जिनको समझने में दिक्कत होगा यहाँ पे बोलेगा जी। अब फिर एफ टू पे रखेंगे। कमेंट कीजिए अगर जिसको प्रॉब्लम है कमेंट कीजिए, उसको फिर से वीडियो बना के बनाया जाएगा। अब वहीं एफ वन पे फिर रख के फिर ऊपर और नीचे मार्किंग कर दिए। अब सेम प्रोसेस एक बार और, अब चार से ले, अब कौन सा पाँच से लेना है, पाँच से। अब एफ टू पे रखेंगे। अब इधर मार्किंग कर दिए, इधर भी कर दिए, आज सेम डिस्टेंस एफ वन पे रख के अब इधर भी मार्किंग किए और इधर। इतना तक क्लियर हुआ। इतना तक जिसका क्लियर हो गया लगभग आपका फिगर बन चुका जी। ये देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, ये जो भी हमारा कटिंग पॉइंट है हर पॉइंट को एक दूसरे से अब फ्रेंच कर्व की सहायता से मिला देंगे। जो लोचा है ये आपको ये मार्किंग करने में, काटने में लोचा है। अब देखिए सेट स्क्वायर लीजिए, सेट स्क्वायर। अब आप लोगों को बताए थे कि हाँ फ्रेंच कर्व की सहायता से कैसे सर्किल को एक ड्रॉ करेंगे। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, आपको मिनिमम कितना पॉइंट बोले जी, मिनिमम तीन पॉइंट, यानी तीन पॉइंट एक दूसरे से मिलना चाहिए जी। देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ पे मेरा मिल रहा है। फिर यही सेट स्क्वायर को पलट देंगे। अब पलटने के बाद आपको यहाँ पे तीन पॉइंट देख लेंगे कि हम मेरा कहाँ मिल रहा है। यहाँ पे देखिए देखिए मिलाते समय आराम से मिलाइए, नहीं तो पूरा बनाया हुआ फिगर आपका ख़राब हो सकता है। देखिए ये मेरा तीन पॉइंट मिल गया। अब सेम काम अब आगे भी फिर तीन पॉइंट इसमें देखेंगे कवर हो रहा है कि नहीं मेरा। कम से कम तीन तीन पॉइंट मिलाइएगा तब जाके फिगर आपका काफ़ी बेस्ट आएगा जी। ना तो कोशिश कीजिए चार पाँच एक बार में मिला देने तो थोड़ा सा फिगर हमारा क्या हो सकता है जी, गलत हो सकता है। सेम काम सेट स्क्वायर को जो जैसे ऊपर खींच रहे सेट स्क्वायर को वहीं पे क्या कीजिए, पलट दीजिए, ये उल्टा कर दीजिए और उल्टा करने के बाद आपको ये मिला दीजिए। हो गया मेरा इतना। फिर नेक्स्ट अगला स्टेप देखेंगे। अब ये वाला हमारा सेंटर पॉइंट यही ना है जी, ये वाला डी लिए थे। अब यहाँ से हम डी ये ले लिए, फिर इधर देखिए ध्यान दीजिएगा, ये हो गया मेरा। ये जैसे इधर सर्किल को ड्रॉ किए सेम वैसा ही इधर करना है। ऐसा क्या कीजिए, पेज को ऐसे उल, उलट भी उल्टा भी कर सकते हैं ऐसे ड्रॉ करने के लिए, नहीं तो आप ऐसा ही रखिए, हम आपको ऐसा ही बता रहे हैं। इस तरह बोले थे पेज को उल्टा कर लेने से सुविधा रहता है आप लोगों को। देखिए ऐसे भी सुविधा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको सेट स्क्वायर को आप ही क्या कीजिए, उल्टा कर दीजिए। देन उल्टा करने के बाद आप अब हर पॉइंट को जैसे उधर मिलाए थे सर्किल, सेम वैसा ही इधर भी मिलाना है। ध्यान दीजिएगा, देखिए इधर इतना मिल गया। फिर सेट स्क्वायर को ऐसे उल्टा कर दीजिए और उल्टा करने के बाद ध्यान दीजिएगा इधर, ध्यान दीजिए हल्का सा मेरा यहाँ पे इथी हो गया, कोई दिक्कत आ रहा है पूरा। फिर वही काम अब सेट स्क्वायर से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेरा सभी पॉइंट कवर हो जा रहा है, तो ऐसे सभी पॉइंट को भी कवर कर सकते हैं। फिर यहाँ पे भी मेरा इधर भी क्या होगा, सभी पॉइंट लगभग कवर आ जाएगा जी।
यानी कम से कम आपको तीन पॉइंट देखना है ध्यान में, ज़्यादा से ज़्यादा जितना मिल जाए कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मेरा ellipse बन के तैयार हो चुका है। देखिए क्लियर हुआ ellipse बन के मेरा इतना तक हो चुका। अब देखिए इसका डायमेंशन दिखाने, दिखा दीजिए आप। तो आप लोगों को डायमेंशन दिखाने के लिए बताए भी थे पहले, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे सेट स्क्वायर को इक्वल बैठाएंगे, यहाँ पे मेरा बैठ रहा है। देन ए पॉइंट है मेरा, इस पे यहाँ से हम एक एक्सटेंशन लाइन का निर्माण करेंगे। ए पॉइंट से हो गया, फिर मेरा बी पॉइंट से एक्सटेंशन लाइन का निर्माण कर दिए। अब एक्सटेंशन दोनों साइड में एक्सटेंशन लाइन का निर्माण कर दिए। अब यहाँ पे आप सेट स्क्वायर से क्या कीजिए, या स्केल की सहायता से माप लेंगे। देखिए मेरा पूरा डेढ़ सौ पे है, यानी एक सौ पचास एम एम पे मेरा क्लियर आ रहा है। देखिए ये एरो हेड दे दीजिए और इस पे लिख दीजिए एक सौ पचास। इतना क्लियर हुआ। अब देखिए अब इधर ये तो हो गया मेरा मेजर एक्सिस का, और माइनर एक्सिस का भी हम डायमेंशन दिखा देंगे। माइनर एक्सिस का भी डायमेंशन दिखा दीजिए। यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मेरा इक्वल मिल रहा है, तो यहाँ पे एक एक्सटेंशन लाइन का निर्माण कर दें। देन आपका सी से भी सेम प्रोसेस करेंगे, सी से भी सेम कंडीशन। हम्म। देखिए ध्यान दीजिए, इस तरह बनाने ये भी मेरा कितना है हंड्रेड एम एम आ जा रहा है। यहाँ पे दोनों साइड में एक्सटेंशन लाइन, ये हो गया मेरा डायमेंशन लाइन, और ये हो गया हमारा ये दोनों साइड में एरो, ये सौ हो गया मेरा। देखिए ellipse मेरा बन के तैयार हो चुका है। किस मेथड से है जी, आर्क ऑफ, देखिए ध्यान दीजिएगा, arc of circle method, arc of circle method से ये क्वेश्चन आप लोगों को बहुत बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, वैसे एग्ज़ाम में तो ये नहीं पूछता है, लेकिन हो सके पूछ भी दे, लेकिन आप लोग पढ़ रहे हैं तो ये जानना ज़रूरी है आप लोगों के लिए। तो arc of circle method के थ्रू इस क्वेश्चन को हम लोगों ने सॉल्व किया। और यहाँ पे एक और, एक और पॉइंट डाल देंगे यहाँ पे, ये हर फिगर में ये सब डालना ज़रूरी है। यहाँ पे लिख दीजिए all dimensions are in mm। देखिए, यानी इसमें जितना भी मेजरमेंट दिखाया गया है वो सभी के सभी मिलीमीटर में दिखाया गया है। इतना क्लियर हुआ? ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए।